अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले। शोषित वंचित समाज को एकजुट करने के लिए बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने अपना संपूर्ण जीवन लगा दिया और उसी जीवन को जीवित रखा सम्यक प्रकाशन ने। उस लेखनी के मालिक आज हमारे साथ मौजूद हैं Shanti Swaroop Boudh जी। शांति स्वरूप जी, आपका हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने नारी के लिए ही नहीं, पूरे समाज के लिए, देश के लिए संविधान लिखा, बहुत सारी चीज़ें लिखी। लेकिन जब पूरा देश आपकी किताबें पढ़ता है तो उसमें बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो लोग नहीं जानते हैं। मैं चाहता हूं कि आप हमारे इस इंटरव्यू के दौरान वो सारी चीज़ों को बताएं जो लोगों को नहीं पता है और वो भी बताएं जो लोगों को पता है। बाबा साहब के इतिहास के बारे में थोड़ी सी नज़र डालें।
धन्यवाद सुरेंद्र जी, आपने जो प्रश्न किया है इसके उत्तर बहुत प्रकार से दिए जा सकते हैं, पर मैं जब मानता हूँ वो ये मानता हूँ कि जब बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर का भारतवर्ष में प्रादुर्भाव हुआ, उस समय जो सामाजिक स्थिति थी, उसकी जो जकड़न थी
जी।
वो इतनी फूल प्रूफ थी, किसी के तोड़े से टूट नहीं सकती थी।
जी।
मगर ये बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर के जीवन की महानतम उपलब्धि है कि जो साधु संत हमारे जो सम्मान के जोग हैं, जिनकी हम संतान हैं, वो भी जो काम अपने युग में ना कर पाए वो बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर ने कर दिखाया है। क्या ना कर पाए वो साधु संत? साधु संतों ने अपने समाज के दुख दूर करने के लिए कभी भी ये नहीं सोचा कि ये कानून से दूर होंगे या अधिकार मांगने से दूर होंगे। उनकी एक ही एक ही प्राथमिकता रहती थी, वो प्रभु के सामने हाथ जोड़कर परम पिता परमेश्वर से मुलाकात में, में ही लगे रहे कि उनसे मेरी भेंट होगी, समाज की मुक्ति होगी। मगर बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर का जब युग आता है, एक गलती हुई, कई बड़ी ऐतिहासिक गलती होती है। हिरन है ना, आप जानते हैं, हिरन जब दौड़ता है वो चीते से ज़्यादा उसकी रफ्तार होती है, मगर वो मार कब खाता है? उसकी एक चौकड़ी होती है, उसका जो दौड़ता है ऐसे करके, ऐसे ऐसे करके, ऐसे, उसको रिदम कहते हैं, हमारे हिंदी में उसको चौकड़ी कहते हैं।
जी।
वो जब वो चौकड़ी भूल जाता है तो उसकी टांगें इलझ जाती हैं और वो गिर जाता है, चीता उसको पकड़ लेता है। तो बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर के समय में भी जब यहाँ पर अंग्रेज आए तो इन्हों की जो यहाँ के ब्राह्मणी व्यवस्था की जो सामाजिक वर्ण व्यवस्था थी उसकी चौकड़ी इलझ गई, क्योंकि अब से पहले यहाँ के सामाजिक ताने बाने में ना मुगलों ने कोई हस्तक्षेप किया, ना पुर्तगालियों ने कोई हस्तक्षेप किया, ना अंग्रेजों ने कोई हस्तक्षेप किया।
जी।
हस्तक्षेप वो इसलिए नहीं करना चाहते थे, वो यहाँ पर इन पर हुकूमत करना चाहते थे, यहाँ से साधन इकट्ठे करके अपने मुल्क में ले जाना चाहते थे।
जी।
वो तो शासक थे मगर असल में तो वो लुटेरे थे एक तरीके से। मगर उनके आने से, अंग्रेजों के आने से हमारे लिए जो सबसे बड़ा वरदान साबित हुआ वो ये हुआ कि हमें कुछ अधिकार मिले। अधिकार नाम का हमारे से कोई मतलब नहीं था, मनुस्मृति ने सारे अधिकारहीन हमको कर दिया, धो के रख दिया। मगर अंग्रेजों ने जब मिलिट्री में जो भी आदमी होगा वो पढ़ेगा ज़रूर, तो रामजी राव और उनके जो पिताजी सकपाल थे, मालोजी सकपाल, जब वो मिलिट्री में गए तो उन्होंने वहाँ जाके पढ़ा। और बाबा साहब के पिताजी तो वहाँ स्कूल में पढ़ाते भी थे, पढ़े और फिर औरों को पढ़ाया। जब वो वहाँ पढ़ाते थे उन्होंने बाबा साहब को भी पढ़ाया। बाबा साहब ने खुद अपने पिताजी के बारे में लिखा है कि मुझे अंग्रेजी का ज्ञान जो मेरे पिता मुझे दे देते थे उसके बाद में मुझे कोई ना दे पाया। तो शिक्षा आई, अंग्रेज आए तो शिक्षा आई, और शिक्षा आई तो हमारे घरों में उजाला आया। आज हम एक बात कहते हैं, बहुत सारे लोग जो अंग्रेज़ों को गाली देते हैं वो हम कहते हैं आप उनको गाली दो, राजनीतिक आधार पर आप उनको जितनी गाली देते दो, मगर हम अपनी स्थिति के हिसाब से उनका मूल्यांकन हम करेंगे ना। हम क्या कहते हैं कि अंग्रेज जब भारतवर्ष में आए ये बहुत बुरा हुआ कि बहुत दिनों के बाद आए। वो उनको दो चार साल पहले, दो चार सौ साल पहले, हज़ार साल पहले आना था और हमारे सामाजिक पर स्थिति में परिवर्तन लाना था। मगर जब वो यहाँ से गए, उससे ज़्यादा दुख इस बात का है कि वो बहुत जल्दी चले गए। कारण क्या है कि उनके यदि अंग्रेज ना आते तो इस देश को फूरे ना मिलते। अगर यहाँ अंग्रेज ना आते तो बाबा साहब हमको बाबा साहब ना मिलते। इसीलिए जो यहाँ की स्थापित शासक शासक जातियाँ हैं वो पानी पी पी कर कोसती हैं अंग्रेजों को, मगर उनके कोसने में या उनके आशीर्वाद देने में हमेशा राजनीति होती है, कोई ना कोई षड्यंत्र होता है।
जी।
बाबा साहब जब यहाँ आते हैं, उनका जो उदय हुआ है बाबा साहब का भारतवर्ष के इस पटल पर, वो एक अनहोनी घटना है। उन्होंने संतों से बहुत कुछ सीखा। उन्होंने अपनी एक किताब है वो संतों को भेंट की है। संतों से उनकी कोई नाराज़गी नहीं थी। कई लोग हैं जो क्षुद्र मानसिकता के हैं, वो बाबा साहब की और संतों की तुलना करते हैं। महापुरुषों में कभी तुलना करनी ही नहीं चाहिए। हर एक व्यक्ति अपने युग का महान व्यक्ति होता है। हमें ये देखना है कि उन्होंने हमारे लिए क्या किया। बाबा साहब ने देखा संत जो अपने हाथ दोनों ऐसे जोड़ करके परमपिता परमेश्वर से अपनी मुक्ति की याचना कर रहे हैं, बाबा साहब ने उन्हीं हाथों को, संतों के उन्हीं हाथों को एक इस तरीके से बहुत मजबूत मुट्ठी में बदला और नाक तोड़ने लायक उसकी मुद्रा बना करके कहा कि अब हम जो भी कुछ प्राप्त करेंगे संवैधानिक माध्यमों से प्राप्त करेंगे, अधिकारों के माध्यम से प्राप्त करेंगे। उन्होंने अंग्रेजों के पंचायत में जाकर राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में वहाँ जो सेपरेट इलेक्टोरेट का अधिकार लेकर के आए ना, वो तो ये जब हमारे इस, इस देश के बौद्धों को, मौर्यों को, शाक्यों को जब गुलाम बनाया था एक सौ पचासी ईसा पूर्व में, उसके बाद में जो हमें कुछ संभलने का मौका मिला तो बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर के समय में मिला। और उनकी विद्वता के कारण, उनके त्याग के कारण, उनके समर्पण के कारण, उनकी प्रतिबद्धता के कारण, उनकी सूझबूझ के कारण हमको मिला। तो वो इसलिए हम बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर के प्रति ऋणी हैं और ऋणी हम उन अंग्रेज़ों के भी प्रति हैं। यदि अंग्रेज इस मुल्क में ना आते, हमें ना फूले मिलते, ना बाबा साहब मिलते, ये तो बात हराम से समझ में आ जाती है। मगर अंग्रेज यहाँ ना आते और वो आर्कोलॉजी का सिस्टम, जो एक्सकावेशन का सिस्टम है, खुदाई का सिस्टम है, उसको यहाँ ना लाते तो हमें खुदाई में ना तो सम्राट अशोक मिलते, खुदाई में बुद्ध की मूर्तियाँ ना मिलती। जो सम्राट अशोक की लिपि है, जिसको धम्म लिपि कहते हैं, बदमाशों ने उसका नाम कर दिया ब्रह्म लिपि। सब चीज़ में ब्रह्म और ब्रह्म और ब्राह्मण को घुसेड़ते हैं वो लोग। तो वो जो धम्म लिपि थी, सम्राट अशोक अपने शिलालेखों में अपनी लिपि का नाम धम्म लिपि लिख रहे हैं, इसलिए मैं उसको धम्म लिपि कह रहा हूँ। तो बाबा साहब का जो इस भारतवर्ष के पटल पर उनका जो आगमन होता है, यद्यपि उनको बहुत पीड़ाएं झेलनी पड़ी। बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर ने जितना अपने जीवन में जहर पिया, इतना उनके बाद के लोग नहीं पी पाए। बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर में एक बात जरूर थी कि वो जीवट के मजबूत थे, वो जिस चीज़ की ठान लेते थे उसको करके छोड़ते थे। उन्होंने कहा पानी प्रकृति प्रदत्त चीज़ है, ये धूप और ये हवा प्रकृति प्रदत्त सुविधा है, इस पर भी अगर बंधन है तो धिक्कार है मेरे जैसे व्यक्ति को कि मैं अपने समाज को पानी ना मिला पाऊँ। एक पानी पीने के लिए सत्याग्रह करना पड़ा। लोग हंसते हैं विदेशी, कहते पानी पीने के लिए, हम कहते हैं हाँ पानी पीने के लिए उनको सत्याग्रह करना पड़ा। और वहाँ पर सत्याग्रह जब वो करने गए थे महाड़ में, उनको वहाँ पर कोई ज़मीन नहीं मिली साहब अपना कार्यक्रम करने के लिए। सारी ज़मीन जो थी सवर्णों की थी, किसी ने कोई खेत अपना नहीं दिया। अब लोग हमारे लोगों को मुसलमानों के खिलाफ भड़काते हैं। क्यों भड़काते हैं? वो लिखते पढ़ते नहीं, और उनके भड़काने में क्यों आ जाते हैं? हकीकत को जानते नहीं। देखिए, मैं उस बन्ने खां को सलाम करता हूँ जिसने बाबा साहब को महाड़ में कहा था कि तुम्हें अगर ज़मीन नहीं मिलती आओ मेरे खेत में करो तुम अपना सम्मेलन। उसी खेत में सम्मेलन हुआ, मुसलमान के खेत में सम्मेलन हुआ, और वहीं से बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर फिर महाड़ के लिए पानी पीने के लिए निकले थे। तो आज बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर को पानी पीने के लिए संघर्ष करना पड़ रहा है। बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर को तुम कहते हो, तुम राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में ये बात उभर कर आई, वो कहते हैं नहीं, untouchables are the part and parcel of Hinduism. ये जो लोग हैं, अछूत जो लोग हैं, गांधी ने जिनको हरिजन कह के गाली दी थी, ये हमारे हिंदू धर्म के अभिन्न अंग हैं।
मगर बाबा साहब ने कहा कि अब अगर हम आपके अभिन्न अंग हैं तो आपके मंदिर में हम जरा जाकर देखते हैं। जब वो जाने लगे मंदिर में, कालाराम मंदिर में, तो कहर मच गया, तूफान खड़ा हो गया। बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर की जान के प्यासे हो गए। अरे वो तो जो महार महिलाएं थी उस समय, ये ठाड़ी ठाड़ी महिलाएं, वो बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर के ऊपर गिर गईं। कहला हम मर जाएंगे पर अपने मुक्तिदाता का इस तरीके से अपमान नहीं होने देंगी। बड़ा भावुक दृश्य था वो। मगर उन महिलाओं को धन्यवाद करते हैं, हम उनके प्रति कृतज्ञता व्यक्त करते हैं कि उन्होंने अपने उस मसीहा को जिसका 1930-32 में ये लोग कत्ल कर देते, उनको उन्होंने बचा लिया। और बाबा साहब जब बच गए तो उन्होंने कहा कि हम मंदिर में जाना चाहते थे, हमें मंदिर में जाके तुम्हारे हरि दर्शन से कुछ मिलने वाला नहीं है, ना वो हमें कुछ दे सकता। हम तो दुनिया को ये दिखा रहे थे कि ये लोग हमें अपने, अपने धर्म का हिस्सा मानते हैं, हमें हिंदू मानते हैं, मगर इनके मंदिरों में जाने की हमको इजाज़त नहीं है। बाबा साहब तो कहते थे जिसके मंदिरों में जाने की इजाज़त तक नहीं है, उसमें हमारे लोग पुरोहित और महंत और शंकराचार्य कैसे बन सकते हैं। बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर ने जो भी बात की अपने बल पर भारतवर्ष के इतिहास में, जो गुलामी का हमारा इतिहास था, उसमें पहली बार की और इतनी मजबूती से की कि उनका सारा संसार उनका मुरीद हो गया। जब गांधी ने सुना, जब पहली राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में गांधी जी नहीं गए थे, उसका वो बहिष्कार किया था और बाबा साहब गए थे, और बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर का जब उन्होंने प्रवचन सुना, यहाँ बैठकर बाबा साहब वहाँ सात समंदर पार अंग्रेजों की राजधानी में, जो दुनिया की राजधानी होती थी, वहाँ पर उन्होंने अंग्रेजों को ललकारते हुए कहा था, वो तुम सात समंदर पार बैठकर हम पर जो हुकूमत चलाते थे वो दिन अब लद गए, अब हमारा वो समय आ गया है, हम भारतवर्ष को अपनी इच्छा के अनुसार चलाएंगे, अपनी नीतियों के अनुसार चलाएंगे। जब गांधी को ये पता चला कि भारतवर्ष का कोई अंबेडकर नाम का व्यक्ति इतना सुंदर वहाँ पर प्रवचन दिया है, तो गांधी को ये कहना पड़ा था कि डॉक्टर अंबेडकर से बड़ा कोई देशभक्त हो नहीं सकता। ये, ये गांधी जी का वो सर्टिफिकेट है जब गांधी जी ये जान नहीं पाए थे कि बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर अछूत हैं। ये उस समय का सर्टिफिकेट है। जात पता चलते ही हम लोगों की एकदम स्थिति बदल जाती है। कोई आपके साथ सफ़र कर रहा है, जहाज में है चाहे ट्रेन में है, बड़ी अच्छी अच्छी बातें कर रहा है, सारा वातावरण उससे प्रभावित है। और जो ये पता चलता है ये शेड्यूल कास्ट है, वो ऐसा बना के रखा है, तुरंत जो व्यक्ति घोड़े पर सवार होता है तुरंत जमीन पर आ जाता है, गधे पर आ जाता है, गधे की सवारी करने जैसा हो जाता है। ये एक प्रचार है हमारे खिलाफ हमें बदनाम करने का, और वो प्रचार के माध्यम से कुछ विशेष जातियों को महिमा मंडित करने का। इसे हमें फाड़ना होगा।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।